फिल्म की शुरुवात में हम देखते हैं टाई जो को, जो की हद से ज़ादा डिसिप्लेन लाइफ जीता है, उसे हर चीज परफेक्शन से करना पसंद है, जैसे कि हर सुहाद सिर्फ 135 कैलरीज का नाश्ता करना, अपने घर में हर चीज को उसकी सही जगाता रखना, यहां तक क वो अपने सूट पर लगे छोटे-छोटे रोए भी उतारता है, उसका परफेक्शन के लिए जुनून एक बीमारी बन चुका था, लेकिन उसे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि इस डिसिप्लेन लाइफ टाइल ने उसे जिंदगी में आगे बढ़ने में बहुत मदब की है, खा और माफी मांगते हुए उसके मालिक ने पैशाब उसके पूरे मूँ पे फैला दिया, और फिस जाकर उसका मूर्थ हुआ ठीक हुआ जब उसके कोलीक्स में उसे एडवांस में प्रोमोशन की बधाई दी, इसके बाद सभी को एक ज़रूरी मीटिंग के लिए पुनाया गय और इसमें किसी भी तरह की गड़बर बरदाश्ट नहीं की जाएगी, पता चलता है कि वो वी आईपी कोई इंसाल नहीं बलकि मिंग मिंग नाम की पैंडा है, जानवरों से नफरत होने के बावजू टाइजू इसकाम के लिए वालन्टियर करता है ताकि उसकी प्रोमोशन पक्की हो जाए, इवेंट वाले दिन टाइजू ने सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम किये थे, कई मिलिटरी डॉक्स को भी बुलाया गया था ताकि इवेंट में किसी भी तरह की गड़बर ना हो, टाइजू अपने जूनियर एजेंट क्रोनी से मिला जो अभी अभी इसलिए टाइजो ने उससे वो पैन ले लिया और डंग से अपनी ही जगा पर रहने को कहा, थोड़ी दे बाद प्रोग्राम चुरू हुआ और मिंग मिं स्टेज पर आई, उसे देखकर सब बहुत खुश हुए और उसकी तस्वीरे लेने लगे, लेकिन तभी कुछ गुंडो ने मिंग मिंग को बेहोशी की गोलिया मार कर गाड़ी में बैठा लिया, टाइजो ने उने रोकने की कोशिश की लेकिन गुंडो ने उसके पास एक स्मोक बॉम पैका और उसे चक्मा देकर वहां से निकल गए, इससे पहले कि वो उनका पीछा करता, क्रोणी ने गॉल्फ काड से उसे टक कर मार दे, गिरने पर उसका सर जोर से रोड पर लगा, बेहोश होने से पहले उसने एक मिलिटरी डॉक को अपनी तरफ आते हुए देखा, कुत्ते ने उससे पूछा, आवी एवरजंसी के टाइम पर सो रहा है, सारा डिपार्टमेंट हम कुत्तों के वज़े से चल रहा तो मरा, जब टाइजू को होश आया तो उसने अपने आप को एक गले का पट्टा पहने अपने घर में पाया, उसे पता चला कि N.I.S. ने स्टेटमेंट दी थी कि कल वाला इवेंट एक ट्रेनिंग थी, ताकि असली इवेंट के दौरान ऐसा कुछ न रही थी, वो कुटा खुट से बात कर रहा था कि आज फिर से मौका मिल जाया तो मज़ा आज है, इसी के मूपे हलका हो जाँ, वो जल्दी से एक दुकान पर गया और बढ़िया खाना और कुछ दवाईया ली, ये सोच कर कि शायद वो बिमार हो गया है, लेकिन उसके होश तब उड़े जब हाँ पालतू जानवरों के सेक्शन में एक चुहे ने उसे खुद को खरीबने के लिए कहा, और उसके साथ वाले कंटेनर में बैठा है जो तो कहने लगा कि इसे छोड़ के मुझे ले चलो उंकल, मैं बहुत बढ़ी हूं, मेर पे 500 रुपे आफ भी है, ट टाइजू ने चौक कर अपने बॉस से पूछा कि क्या उसे नौकरी से हटाया जा रहा है, जिसने जवाब दिया कि वो उनके सबसे अच्छे एजेंट्स में से एक है, वो भला उसे क्यों हटाएंगे, लेकिन जब मचलियां चुप हुने का नाम ही नहीं लेती, तो टाइज जोड से उन पर चिलाया, सब उसकी तरफ असमंजस में देखने लगी, उसने अपनी डारेक्टर को बताया कि वो जानवरों की बात सुन सकता है, डारेक्टर को लगा कि उसके सर पर लगी चोटने कुछ कहरा असर किया है, और उसे कुछ दिन हराम करने को का, और फिस से नहीं कुछ बातचीत कर रहे थे, तो क्रोणी ने गल्ती से अपनी कॉस्ट्यूम में याग लगा ली, जिसके बाद उसे अस्पताल ले जाना पड़ा, जब टाईजू घर लोट रहा था, तो उसे एक फीमेल गोरिला ने अपने पास बुला कर कहा कि वो जानती है कि वी किड्नापर्स की सुगंद याद है, अगर उसने को ढूंड लिया तो वो उसे मिंग मिंग को अगवा करने वालों तक ले जा सकता है, उस रात वो एक खाली पड़े घर में गया, जहां कुछ जानवरों को अपने वीर्ता की किस्से सुना रहा था, कि कैसे उसने सर्भिया मे कई सिपाईयों की जान बचाई थी, टाइजू को देखकर उन्होंने उस पर हमला कर दिया, लेकिन उसने उनके सामने खाना फैंक कर उनका ध्यान भटकाया और लेकर भाग गया, घर जाते समय टाइजू ने इसे किड्नापर्स के वारे में पूछा, लेकिन इस सिच्वेश लेकिन तभी वहाँ उसकी बेटी सियो यान अपनी दो दोस्तों के साथ पहुंची, उसकी मा के गुजर जाने के बाद सियो यान और टाइजू के रिष्टे में काफी तनाप आ गया था, उसकी खतरनाक नौकरी की वज़े से वो दोनों साथ भी नहीं रहते, आज उसकी बे इसके बाद वो एक पार्ग में गए जहां पूरा दिन सियो यान के साथ खेली, शाम को उसके जाने के बाद बास में हो रही आतिशवाजिया को उस समय की याद दिलाती हैं जब वो सर्विया में था, जिसके बाद वो थोड़ा उदास हो गया, जब टाइजू ने उससे इस खड़े आदमी ने उसे डेटोनेट कर दिया, इस धमाके में सो ही की मौत हो गया, उसमें उस आदमी पर हमला किया लेकिन उसे रोक नहीं पाया, पर उसे ये ज़रूर पता चला कि उस आदमी की एक टांग नकली है, और पिर जिस दिन वो किड्नैपर्स मिंग मिंग को करने आए, तो उसे वही सुगंद फिर से आई, कुत्ते की दुख भरी कहानी सुनकर टाइजू को उसके लिए बहुत बुरा महसूस हुआ, और उसका मूद ठीक करने के लिए उसके साथ खेलने लगा, उधर मिंग मिंग बैंबू के अलावा कुछ भी खाने से मना कर देती ह जिसके बाद वो किड़नैपर्स उसके लिए एक फार्म से बैंबू लेकर आए, अगले इस सुनता हुआ टाइजू को उसी बैंबू फार्म में ले गया, उन्होंने उस फार्म के मालिक की पालतू बक्री से किड़नैपर्स के बारे में पूछा, जिससे उन्हें जिसमें वो एक पैंडा के जीन्स का इस्तमाल करके एक नई स्वीशीज का इजाद करना चाहते हैं जिसे इनसान पालतू जानवरों की तरह अपने पास रख सके और इसी वज़े से उसमें मिंग मिंग को अगवा करवाया होगा टाइजू ने मैंसीक और उसके बॉडी उसे गिरफतार करके पुली स्टेशन ले गया लेकिन गलती से वो पीछे ही छोड़ाया एन इस की डारेक्टर ने टाइजू से पूछा कि वो किस बिना पर मैंसीक को गिरफतार करके यहां लाया है पर वो कैसे बता था कि यह सब एक कुत्ते ने उसे बताया था उनकी ने उसमें मिंग मिंग को अगवा करने की सुपारी दी थी हमें पता चला कि दिमीत्री नाम के एक आतंकवाधी ने मिंगमिंग को किड्नाप किया था तो धोखा इसलिए लगा क्योंकि दिमीत्री ने अपने चेहरे पर मैंसीक का एक हाई-टेक मुकौटा पहना दा उस पैंडा को अगवा करने के बदले उसने मैंसीक से ऐसे कैपसूल बनवाए थे जिने अगर किसी को खिला दिया जाए तो एक रिमोट का इस्तमाल करके दूर से ही धमाका किया जा सकता है जो मैंसीक का पीछा करते हुए वहाँ पहुचा था उनकी बाते सुनकर सारी सच्चाई समझ गया उसने मिंगनिं के पास जाकर उसे दिलासा दिया कि कोई नी चाती आएंगे तुझे बचाने इसके बाद वो भागता हुआ टाइजू के घर गया और घंटी बजाकर दर्वाजा खोलने को कहा लेकिन टाइजू को अब उस पर बिल्कुल भरोसा नहीं था क्योंकि ये वज़ा से ही उसकी नौकरी गई थी मिलिटरी वाले वहाँ से ले गए और ये तैह हुआ की ओर्डर्स फॉलो ना करने की वज़ा से उसे मार दिया चाहेगा जब सीयो यान से मिलने वापस आई तो उसे पता चला की टाइजू ने उसे छोड़ दिया है अपनी बेटी को दुखी देखकर टाइजू ने वो बचाने का फैसला लिया वो मिलिटरी के डॉग शेल्टर में गया और उसकी जान बचाई टाइजू को उस गोदाम में लेकर गया जहां किडनापर्स ने मिंग मिंग को रखा था उन्हें वाँ क्रोनी भी मिला जो जॉगिंग करते हुए रास्ता भटक गया था टाइजू जानता था कि इसको अंदर ले गए तो मरे इसलिए उसने सक्ती से उसे बाहर ही रहने को कहा तो टाइजू चुक्चाप गोदाम में दाखिल हुए टाइजू ने एक इलेक्ट्रिक गन से बहुत सारे आतंकवादियों को धेर कर दिया दिमीत्री और उसके बीच में लड़ाई शुरू हुई दिमीत्री उसे मारने ही वाला था लेकिन एन मौके पर वहां आकर उसकी जान बचाए वो मिंग मिंग को लेकर वहां से जल्दी से भागे पहाडी पर चड़कर उन्होंने वहां रखे बैरल्स को उनका पीछा कर रहे आतंकियों की तरफ उडे दिया एक बैरल के साथ क्रोनी भी नीचे चला गया वो तीनों सारी रात भागते हुए एक हाईवे पर पहुँचे मौका देखकर वो एक बस में चड़े जहां टाई जो ऐसा दिखाता है कि मिंग मिंग एक इंसान है जिसने कॉस्ट्यूम पहनी हुई है उदर गोदाम में मैंसी कुस पैंडा के गायब हो जाने की वज़े से आग बबूला हो रहा था लेकिन जब उसने दिमित्री के साथ बेज़ती से बात की तो आतंकीयों ने उसे जबरदस्ती वो विसपोटक कैपसूल खिला कर एक कमरे में बंद कर दिया दरसल दिमित्री का असली प्लान ये था कि वो मिंग मिंग को एक कैपसूल खिला कर वापस भेज़ देगा क्योंकि जल्द ही वो पैंडा एक ऐसे इवेंट में जाने वाली थी जहां चाइना और कोरिया के बड़े बड़े लीडर्स भी मौजूद होंगे और वो उस कैपसूल का इस्तमाल करके उन्हें मारना चाहता था आतंकियों के बाहर आजाने के बाद गोदाम में एक जबर का थमाका हुए जिसका मतलब ये था कि वो कैपसूल जो उन्होंने मैंसीट को खिलाया था भट गया टाइजू ने एन इस की डारेक्टर को अपने घर बुलाकर मिंग मिंग से मिलवाया उसके घर में वो सारे जानवर मौजूद थे जिनसे उसने अब तक बात की थी वो मिंग मिंग को सही सलामत गाड़ी में बैठाकर इवेंट में ले गए और एक अजीब सी स्मेल आती है वो उसे सूंगते हुए जा रहा था कि अचानक से दिमित्री के लोग आए और उसे उठाकर ले गए टाइजू ने उन्हें देख लिया लेकिन रोक नहीं पाया उसे घर जाकर तोते से को ढूणने के लिए कहा दिमित्री जबरदस्ता भी मिंट्री डॉक्स को वो विस्पोर्टक कैपसूल खिला देता है क्योंकि वो व्यूस इवेंट में मौजूद होंगे तो दिमित्री अब उन सब को बं की तरह इस्तमाल करे है प्रोग्राम शुरू हु जैसे वो सब अंदर ही कैद हो गए कैपसूल के फटने से कुछ तेर पहले टाइजू क्रोणी के पास गया और उसके पैन के बटन को दबा दिया जिसमें वहां मौजूद सारे इलेक्ट्रिक डिवाइसिस को बं कर दिया सभी कैपसूल कुट्तों के पेट में ही डिशूज ह दिमीत्री वहां से भागने की कोशिश करता है लेकिन असका पीछा किया इस लडाई में पुरी तरह घाल हो गया दिमीत्री उसे मारने ही वाला था कि टाइजू बीच में कूद पड़ा गोली टाइजू को लगा अगले दिन जब वह अस्पताल में उठा तो उसे पता चला कि टानवरों के अस्पताल में है वो उससे मिलने गया लेकिले ही मर चुका था दोनों बाप बेटी लिपट कर रोने लगे लेकिन डॉक्टर ने आकर बताया कि वो बस सो रहा है आखरी सीन में हम देखते हैं कि अपनी वीरता के लिए एको एनाइस की डायेक्टर एक मैडल स कर देसा मारी के दो